Rajasthan में Ashok Gehlot के कार्यकाल में सत्रह नए जिले और तीन संभाग का गठन किया गया था। इसमें Jaipur और Jodhpur में शहरी और ग्रामीण दो दो जिले बनाए गए। अब Rajasthan में भाजपा की नई सरकार के मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma के निर्देश पर पाँच मंत्रियों की उप समिति गठित की गई है। अब यह कमेटी जिलों और संभागों के गठन की समीक्षा करेगी। अब इस मामले में समीक्षा के लिए गठित उप समिति पर Rajasthan के डिप्टी सीएम Prem Chand Berwa कहते हैं कि मैं समीक्षा करने के लिए समिति के सदस्यों से बात करूँगा और फिर सुधारात्मक कदम उठाऊँगा। पिछली सरकार बिना समीक्षा के कई फैसले लिए हैं।
देखिए, जिस तरह से आनन फानन में जो राजनीतिक लाभ की दृष्टि से उन्होंने जिले बनाए थे, तो मैं माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा, उनका आभार प्रकट करना चाहूँगा कि उन्होंने इस चीज़ को संज्ञान में लिया है और हम लोगों को जो जिम्मेदारी दी है, निश्चित रूप से हमारी कमेटी बखूबी से अच्छा काम करके और पूरी समीक्षा करके हम जो हमारी जनता के हित में होगा, सभी जनप्रतिनिधि या हमारे जो जनता है उससे पूछ के निश्चित रूप से इसमें उसकी समीक्षा करके रिपोर्ट माननीय मुख्यमंत्री जी को देंगे।
Rajasthan में पिछली सरकार यानी कि कांग्रेस सरकार में Rajasthan कॉलेज एजुकेशन सोसाइटी के तहत खोले गए करीब सौ से ज़्यादा कॉलेज वर्तमान में सरकार या तो बंद कर सकती है या फिर मर्ज कर सकती है, क्योंकि इनमें कई खामियां या शिकायतें प्राप्त हुई है। एक हाई पावर कमेटी इन तमाम कॉलेजों का रिव्यू करेगी और 30 दिन में इनकी रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी। उस शिक्षा मंत्री Prem Chand Berwa ने कहा कि हम छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होने देंगे और उनके भविष्य को संवारने के लिए हमारी ओर से भी जो भी निर्णय आएगा उससे सरकार को जरूर अवगत कराया जाएगा।
कल ही मैंने मीटिंग ली है और उसमें आनन फानन में कॉलेज खोले हुए हैं, कॉलेजों में कहीं तो बिल्डिंग नहीं है, कहीं तो बच्चे नहीं है, कहीं टीचर नहीं है, तो इसकी समुचित व्यवस्था करने के लिए किस तरह से हम हमारे बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकें, उन बच्चों को, बच्चों के साथ खिलवाड़ नहीं हो, इसके लिए हम प्रतिबद्ध हैं कि हम बच्चों के अच्छी शिक्षा देने के लिए सारी समीक्षाएं करके और एक अच्छी व्यवस्था दें।
तो वहीं लंबे समय से संघर्ष कर रहे थर्ड ग्रेड शिक्षक की आज भाजपा प्रदेश कार्यालय पहुँचने और अपनी समस्या से संबंधित अधिकारियों को अवगत कराया। इस बारे में Prem Chand Berwa ने कहा कि हमारे पास ये मामला आया है, इस बारे में हम शिक्षा मंत्री और मुख्यमंत्री से बात हो चुकी है, जल्द ही इसके लिए कोई अच्छा निर्णय लिया जाएगा।
देखिए, जो भी अच्छा होगा, जो हमारे बच्चों के हित में होगा, वो काम करेंगे, क्योंकि एक राजनीति अगर इनमें फैलाने का मामला नहीं हो, क्योंकि हम बच्चों की सुविधा दे रहे हैं, हम इसमें राजनीति या वोटों की राजनीति नहीं करें। मैं मेरा यही मानना है कि हम बच्चों को एक अच्छी सुविधा और बेहतरीन सुविधा देने के लिए हम जो भी समुचित व्यवस्था उसको करें।